हेलो दोस्तों, Pluspoint के यूट्यूब के वीडियोस में आपका स्वागत है। दोस्तों मेरा नाम है निकेत शाह। दोस्तों आज के इस टॉपिक से हम लोग शुरुआत कर रहे हैं python कोर्स की, जो कि स्पेशली फॉर बिगनर्स लोगों के लिए है, और वो भी पूरा कोर्स फ्री है यूट्यूब पे, और वो भी पूरे के पूरे हिंदी में। तो चलिए दोस्तों आज से शुरुआत करते हैं हमारे सबसे पहले टॉपिक की, और पहला टॉपिक है हमारा installation of Python with Python के साथ में उसको इंटीग्रेटेड कैसे करेंगे, ये सब चीज़ें आज हम लोग प्रैक्टिकली देखने वाले हैं। और अगले वीडियो से हम लोग python के प्रैक्टिकल्स साथ ही साथ थियरी एकदम काफ़ी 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 डिटेल में हम लोग पूरा python सीखने वाले हैं। तो दोस्तों अगर आप लोग नए हैं चैनल के ऊपर तो Subscribe का बटन दबा के बेल का आइकॉन दबा दीजिए, ताकि मेरे जो भी नए वीडियोस आएगा उसका नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल जाए। तो ये python जो पूरी सीरीज़ है उसको कैसे एक्सेस करना है चलिए पहले वो बता दूँ, और उसके बाद में हम लोग वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि ये मेरे YouTube channel है, आप YouTube पे जाके खाली Niket Shah plus के नाम से सर्च करोगे तो मिल जाएगी। इसके बाद प्लेलिस्ट में जाइए, यहाँ पे काफ़ी सारे कोर्सेज़ की प्लेलिस्ट आपको नज़र आ रही है। ये देख सकते हैं Electronics के लिए, प्रोग्रामिंग के लिए, काफ़ी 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 सारे प्लेलिस्ट है। उसमें एक Python playlist, Python in Hindi for beginners, ऐसा मैंने एक प्लेलिस्ट का नाम दिया। उस पर आप जाएंगे तो यहाँ पे साइड में आपको सभी वीडियोस नज़र आएंगे। अभी तो फ़िलहाल एक ही वीडियो है, ये हमारा दूसरा वीडियो अभी बनने जा रहा है सबसे पहला। तो यहाँ पे सब वीडियोज़ मैं यहाँ पे सेव करते जाऊँगा। तो दोस्तों अगर आप नए हैं चैनल के ऊपर तो Subscribe का बटन दबा के बेल का आइकॉन दबा दीजिए, ताकि मेरे जो भी नए वीडियोज़ आएगा उसका नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल जाए। और ये पूरी सीरीज़ आप घर पे बैठे बैठे आसानी से सीख सकते हो। ये हर हफ्ते में मैं एक एक वीडियो इसके अंदर ऐड करते जाऊँगा। तो चलिए दोस्तों अभी शुरुआत करते हैं आज के टॉपिक की। चलिए दोस्तों देख लेते हैं अभी python कैसे इंस्टॉल किया जाता है। तो python इंस्टॉल करने के लिए सबसे पहले मैं गूगल क्रोम मेरा चालू करूँगा और यहाँ पे लिखूँगा python. तो खाली python टाइप करने पर आपको python डॉट ओ आर जी आपकी सबसे पहली Website मिल जाएगी। आप उस Website में जा सकते हैं और जो भी लेटेस्ट वर्जन रहेगा डाउनलोड्स में जा सकते हैं आप। और डाउनलोड में जाने के बाद आपको लेटेस्ट वर्जन यहाँ पे आज का जो अभी कुछ दिनों पहले ही आया वो वर्जन है 3.8.5 यहाँ पे आपको नज़र आ रहा है। और इसके अलावा जूने जो वर्जन है आपको यहाँ पे नज़र आएगी, कभी-कभी ये रिलीज्ड हुए वो भी आपको यहाँ पे नज़र आ रहा है, तो उसको भी आप यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं अगर आपको जूना वर्जन चाहिए। लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि जो नया वर्जन है वही आप लीजिए, ताकि उसमें जो भी बग्स रहेंगे वो निकल जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद ये आपके डाउनलोड फोल्डर में आपको दिखाई देगा कि python जो है वो इंस्टॉल मतलब डाउनलोड हो चुका है। साथ ही साथ इसको भी इंस्टॉल मैं कर लेता हूँ, यहाँ पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे बोल रहा है कि भाई इंस्टॉल करना है तो रन। तो कहाँ पे इंस्टॉल करना है तो बाय डिफ़ॉल्ट ये सी ड्राइव में ले रहा है। मैं बोलता हूँ कि मुझे सी ड्राइव में नहीं चाहिए, मैं अलग कस्टमाइज सेटिंग इसके करना चाहता हूँ। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे और नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने पर यहाँ पे जो है लोकेशन जो है उस पर ब्राउज़ करूँगा। अभी मैंने क्यों किया इसके पीछे रीज़न है कि मेरे सी ड्राइव में जगह बहुत कम है, तो मैं डी ड्राइव में मेरा विंडोज़ के जो फोल्डर्स है वो भी मेरे डी ड्राइव में ही मैंने रखे हुए हैं, और मेरे काफ़ी सारी जो चीज़ है मैंने डी ड्राइव में रखी हुई है, ठीक है।
तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, पाइथन 38 नाम का एक मैंने डी ड्राइव में फोल्डर बनाया, उसको क्लिक करता हूँ और यहाँ पे आप मेक डायरेक्टरी करके न्यू फोल्डर बना सकते हैं। तो मैंने ऑलरेडी पहले बना दिया था पाइथन 38 नाम का, उसको मैं क्लिक करता हूँ, ओके दबाता हूँ और उसके ऊपर ये जितने भी चीज़ें हैं यहाँ पे मैं टिक मार्क कर देता हूँ और इंस्टॉल कर देता हूँ। यस, ये इंस्टॉल कर देंगे। ये इंस्टॉल करने के बाद पाइथन को बाय डिफ़ॉल्ट जो पाइथन चलता है वो कमांड प्रॉम्प्ट मोड पर चलता है, यानी कि डॉस के ज़रिए चलता है। लेकिन आजकल जो है ज़माना यूज़र इंटरफेस का है, यानी ग्राफिक्स का है, तो हम लोग डॉस का प्रयोग ना करते हुए ग्राफिक यूज़र पे हम लोग लेकर आएंगे। लेकिन ग्राफिक कैसे करेंगे, तो उसके लिए और एक सॉफ्टवेयर है, ये बाय डिफ़ॉल्ट बात चालू है पीछे। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ pycharm। ये pycharm जो है वो एक सॉफ्टवेयर है जो कि एक थर्ड पार्टी सॉफ्टवेयर है, जिसके ज़रिए हम लोग पाइथन को चलाने वाले हैं। तो डाउनलोड पाइथन pycharm के ऊपर मैं गया हूँ। यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है कि दो ऑप्शन दिख रहा है, एक प्रोफेशनल है और एक कम्युनिटी है। प्रोफेशनल में अगर आप जाओगे तो ये तीस दिन की आपको वैलिडिटी देता है, तीस दिन के बाद ये ऑटोमेटिक एक्सपायर्ड हो जाएगा। लेकिन अगर आप डाउनलोड करते हैं तो पूरी तरह से फ्री है, तो कम्युनिटी पे आप डाउनलोड कीजिए। जो डेवलपर रहते हैं आपके और मेरे जैसे, वो लोग कम्युनिटी डाउनलोड करते हैं। तो जैसे ये कम्युनिटी डाउनलोड हो रही है, टू नाइन्टी फाइव एम बी की समथिंग है डाउनलोड होने के लिए, तो ये जैसे ही डाउनलोड हो जाएगा उसके बाद वीडियो को आगे बढ़ाता हूँ। तब तक मैं पीछे की तरफ आप देख दिखा देता हूँ कि ये जो पाइथन है वो इंस्टॉल हो रहा है। तो कुछ ही सेकंड या आ, का समय लगेगा ये इंस्टॉल होने में, और जैसे ही इंस्टॉल हो जाएगा, pycharm डाउनलोड हो जाएगा, फिर मैं वीडियो को आगे बढ़ाता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सेटअप वॉज सक्सेसफुल, यानी कि हमारा जो पाइथन है वो इंस्टॉल हो जाएगा। स्पेशल टैंक तो या मतलब यहाँ पे उन्होंने नाम दिया हुआ है कि ये विंडोज़ के अंदर, डॉस के अंदर चलेगा, ऐसा सब बताया गया है। ठीक है, ऑनलाइन ट्यूटोरियल्स भी आप उसकी चेक कर सकते हो यहाँ पे। तो फिलहाल यहाँ पे मैंने इसको क्लोज़ कर दिया है। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले जानकारी के लिए बता दूं, हम लोग ने कई सारे Online Courses भी चालू कर दिए है। ये सब कोर्सेज के अंदर AutoCAD है, mobile repairing, laptop repairing, advance Excel, Tally, फिर वेब डिज़ाइनिंग के अंदर भी काफ़ी सारे सी एस एस है, जावा है, जैसे कई सारे अनगिनत कोर्सेज चालू कर दिए। ये सब कोर्सेज करने के लिए केवल मोबाइल में एक ऐप डाउनलोड करना है, Pluspoint Training, जो कि गूगल प्ले स्टोर से आपको मिल जाएगा। यदि आप लैपटॉप या कंप्यूटर सीखना चाहते हो तो W W W dot plus point online dot com ये Website में विजिट करके आप आसानी से Online Courses सीख सकते हो। अधिक जानकारी के लिए जो मेरा Whatsapp नंबर है उसमें मुझे केवल हाई का मैसेज डाल दीजिए, तो मैं पूरी जानकारी Whatsapp के माध्यम से आपको भिजवा दूंगा। तो चलिए अभी आगे बढ़ते हैं और देखते हैं ये pycharm कैसे इंस्टॉल करते हैं। अभी मैंने pycharm भी जो है वो इंस्टॉल डाउनलोड कर लिया, अभी इंस्टॉल करेंगे हम लोग उसको। तो इंस्टॉल करने के लिए मैंने डबल क्लिक किया और रन पे क्लिक किया। ये मेरा विंडोज़ टेन है, तो विंडोज़ टेन में जो pycharm इंस्टॉल होगा वो इस प्रकार से होगा। अभी जस्ट हो रहा है, नीचे उसने आ, ये दिया सिक्योरिटी वार्निंग, यस। तो welcome to Python community editor setup, next करेंगे। अभी यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, सी ड्राइव का लोकेशन वापस दिखा रहा है, तो उसको मैं दोबारा से हमारा जो डी ड्राइव था जहाँ पे मैंने ऑलरेडी जो python इंस्टॉल किया हुआ है वो उसी फोल्डर में उसको मैं पेस्ट कर देता हूँ, मतलब इंस्टॉल करता हूँ, ठीक है। तो python 38 पे मैंने क्लिक किया, ओके दबाया और उसी जगह पे मैं pycharm को भी इंस्टॉल करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे ओके जो है जैसे का जैसे सेटिंग्स मैंने रहने दिया, उसमें ज़्यादा कुछ चेंजेस नहीं किया है। तो आपने देखा कि मैंने python इंस्टॉल किया और pycharm इंस्टॉल किया। मैं अभी आपको रन करके दिखाता हूँ कि एग्जैक्टली python मेरा इंस्टॉल हुआ है कि नहीं। तो बैकएंड में ये जब तक चल रहा है तब तक मैं इसको बंद कर देता हूँ और यहाँ पे मैं सी एम डी टाइप करता हूँ। रन में मैंने सी एम डी टाइप किया। सी एम डी जो है वो कमांड प्रॉम्प्ट मोड है। यहाँ पे मैं लिखता हूँ python और python लिखने पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको इस टाइप का कॉलम आ गया, करेक्ट। इसका मतलब कि आपका जो python है python 3.8.5 जो कि अभी लेटेस्ट वर्जन है वो इंस्टॉल हो चुका है और ये python अभी चालू है, ये python सॉफ्टवेयर चल रहा है, ठीक है। इससे बाहर निकालने के लिए कमांड है एग्जिट। कमांड के बारे में बाद में बातचीत करेंगे और दो ब्रैकेट्स लगाएंगे ताकि हम लोग python को बोल सके भाई मुझे बाहर निकालना है, ठीक है। तो ये जैसे कमांड प्रॉम्प्ट मोड पे चलने वाला है तो ये थोड़ा सा दिक्कत वाला होगा क्योंकि इसमें ग्राफिक्स नहीं रहती, ज़्यादा बोरिंग हो जाएगा। तो ये कमांड प्रॉम्प्ट पे ना चलाते हुए हमें ग्राफिक मोड पे उसको चलाना है, इसी वजह से मैंने pycharm को इंस्टॉल किया। तो ये pycharm हमारा जो है वो मैं रन करवा देता हूँ, इंस्टॉल हो चुका है। रन करवाने पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पे अभी उसका जो सॉफ्टवेयर है वो ऑन हो जाएगा। कुछ सेकंड वेट करनी पड़ेगी क्योंकि अभी अभी इंस्टॉल हुआ है। ये उसका पूरा डेटा है कि भाई ये उसके जो लाइसेंस जो बोल सकते हैं ना हम लोग, तो उसको मैं कंफर्म करता हूँ। आप चाहे तो उसको आराम से रीड कर सकते हैं। तो यहाँ पे डोंट सेंड कर देता हूँ डेटा जो है उनको सेंड करने के लिए। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि जो है वो किस तरह से करना है। ये बोल रहा है कि लाइट डार्क कलर में करना है कि लाइट कलर में, तो मैं वाइट कलर में कर रहा हूँ और इसको चालू करवा देता हूँ मैं बाय डिफ़ॉल्ट करके। आप उसको बाद में भी चेंज कर सकते हैं जैसे आपको चेंजेस चाहिए। तो यहाँ पे न्यू प्रोजेक्ट पे मैं क्लिक करता हूँ। न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करने के बाद कि प्रोजेक्ट का नाम क्या देना है, तो मेरा प्रोग्राम लिखना है या फर्स्ट प्रोग्राम लिखेंगे हम लोग, फर्स्ट प्रो, ये मैंने नाम लिखा है जनरली। और यहाँ पे आपको ये जो है वर्चुअल ई एन वी जो लिखा है वो आप क्लिक कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको बोलूँगा कि वर्चुअल ई एन पी आपको नहीं करना है, आपको एग्जिस्टिंग ई आर पी पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप जाएंगे तो यहाँ पे ब्राउज़ में जाइए और आपका जो एनवायरनमेंट है, ये देखिए इंटरप्रेटर जो बता रहा है, इंटरप्रेटर मतलब आपका कौन से इंटरप्रेटर से चालू करवाना है आपको। तो यहाँ पे डी ड्राइव में python जो है हमारा, इस पर क्लिक कीजिए और इसमें python dot E X E जो है ना उसको क्लिक कीजिए। ये आपका इंटरप्रेटर है, ठीक है, python ई एक्स ई। तो इसको क्लिक किया हम लोग ने, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं python 3.8 आ गया है ऑटोमेटिकली। तो ये इंटरप्रेटर का मतलब है इस सॉफ्टवेयर के अंदर, यानी कि pycharm के अंदर कौन से सॉफ्टवेयर को चलाना है। तो मैंने बताया उसको कि भाई python 3.8 मुझे चलाना है, ठीक है। तो ये ऑटोमेटिकली इसने सिलेक्ट कर लिया और यहाँ पे python 3.8 आ चुका है और मैं बोलता हूँ क्रिएट करो।
तो ये जो है अपना अभी क्रिएट हो रहा है उसका एनवायरनमेंट, और कुछ ही सेकंड्स में हमारा जो python का जो प्रोग्राम है वो रन हो जाएगा। यहाँ पे बता रहा है उसके सब डिटेल्स, आप चाहे तो उसको आराम से बाद में देख सकते हो। यहाँ पे मेन डॉट पी वाई आपको दिखाई दे रहा है। ये फर्स्ट प्रो जो हमारा प्रोग्राम है, मतलब जो मेन है, और इसमें ये प्रोग्राम है। आप चाहे तो न्यू प्रोग्राम डेवलप कर सकते हैं। तो ये बाय डिफ़ॉल्ट आपको मेन्स दिख रहा है। उसके बाद हम लोग को अगर नया फाइल बनाना है तो यहाँ पे न्यू में जाके python फाइल पे क्लिक कर सकते हैं और python का कोई भी फाइल का नाम दे सकते हैं। मैं समझो पी पी ओ लिखा है, यहाँ पे कुछ भी दे सकते हैं इसके अंदर फाइल का नाम। आप चाहे तो इसके अंदर कोई भी प्रोग्राम जो है वो रन करवा सकते हो। जैसे कि मैं प्रोग्राम रन करता हूँ प्रिंट। ये प्रिंट एक छोटा मोटा प्रोग्राम है, मैं इसके बारे में बाद में आपको डिस्कस करने वाला हूँ। यहाँ पे मैंने कुछ भी एक वैल्यू दे दी है और यहाँ पे यहाँ पे मेरा जो प्रोग्राम है उसको मैं रन करने की कोशिश करता हूँ। तो यहाँ पे जो मेरा मेन है उसकी जगह पे लोड करेंगे फाइल्स, इसमें पी पी ओ सिलेक्ट कर लेता हूँ और इसको मैं रन करवाता हूँ। तो जैसे ही रन करवाया, यहाँ पे देख सकते हैं आप ये कुछ आउटपुट जो है यहाँ पे नज़र आ रहा है। हालांकि इसमें हम लोग काफ़ी सारी डिटेल देखने वाले हैं, तो आप बेफिक्र रहिए, हम लोग धीरे धीरे करके इसको स्टडी करेंगे। तो अगले लेक्चर से हम लोग python के बारे में पहला प्रोग्राम बनाएंगे और उसके बारे में डिटेल में देखने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले जैसे मैंने बताया कि आपके कंप्यूटर का कॉन्फ़िगरेशन अच्छा होना ज़रूरी है। जाहिर सी बात है कि आ, कम से कम मैं आपको बोलूँगा कि ड्यूअल कोर या आई थ्री लेने की कोशिश करो विथ फोर जी बी रैम, ये आपके लिए सफिशेंट होगा। डिस्क स्पेस जो है कम से कम सौ जी बी के आसपास रखो ताकि आगे चल के आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। और python कैसे इंस्टॉल करते हैं, pycharm कैसे इंस्टॉल करते हैं, ये मैंने आपको इस वीडियो में बताया। अगले वीडियो से हम लोग शुरुआत करेंगे python के पहले प्रोग्राम की। तो चलिए नेक्स्ट टॉपिक की ओर बढ़ता है। दोस्तों ये पहला वीडियो आपको पसंद आ रहेगा, ये खुद आप ट्राई करके देखें तो और अच्छी तरह से इसको समझ में आएगा। और अगले वीडियो से पूरी सीरीज़ आपको समझ में आ जाएगी कि python के अंदर एग्जैक्टली प्रोग्रामिंग कैसे होता है। Online Courses के बारे में कोई भी जानकारी चाहिए तो मेरा Whatsapp नंबर है। दोस्तों प्लीज़ मुझे Support कीजिए। ये वीडियो जो है मेरा python का ये पूरी सीरीज़ हम लोग बनाने जा रहे हैं, तो आप नए हैं चैनल के ऊपर तो Subscribe का बटन दबा के बेल का आइकॉन दबा दीजिए। और आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करिए, कमेंट कीजिए और Share कीजिए। कमेंट में ज़रूर लिखिए कि वीडियो कैसा लगा और अगला वीडियो या अगला फ्री टॉपिक आपको कौन सा चाहिए तो मैं ज़रूर बनाने की कोशिश करूँगा। चलिए आज के वीडियो में इतना ही। Thanks for listening.